वेलकम फ्रेंड्स, मैं Dr Brajpal सिंह आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। Child health and child development से रिलेटेड एक और इंटरेस्टिंग video आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। दोस्तों, जब मैं छोटा था तो मेरे फादर से जो मुझे सबसे ज़्यादा डांट पड़ती थी वो इस बात पे पड़ती थी कि भैया सारे दिन घर से बाहर रहते हो, खेलते रहते हो, कभी घर में भी रुका करो। और आज जो मैं अपने बच्चों को बोलता हूँ कि सारे दिन मोबाइल में रहते हो, घर में टीवी एक बैकग्राउंड म्यूजिक की तरह चल रहा है, बाहर जाके खेल आया करो। दोस्तों, स्क्रीन टाइम बच्चों में इतना बढ़ चुका है कि उनके ओबेसिटी का एक बहुत बड़ा कारण बनता जा रहा है। लेकिन इसे हम कंट्रोल कर सकते हैं, इसे हम मॉडिफाई कर सकते हैं। जबकि कुछ ऐसे रिस्क रिस्क फैक्टर्स होते हैं जिनके साथ बच्चा जन्म लेता है और वो उसके मोटापे का या ओबेसिटी का कारण बनते हैं। आज इस video में मैं आपको ऐसे दो risk factors बताऊंगा जिनके साथ बच्चा जन्म लेता है और वो बाद में उसके मोटापे का कारण बनते हैं। उनमें से एक है कि प्रेगनेंसी से पहले मदर का वेट कितना है। अगर मदर overweight है या ओबेज है तो आने वाले बच्चे के अंदर मोटापे का खतरा बढ़ गया है। और दूसरा कारण कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मदर ने कितना वेट गेन किया है, ये भी बहुत मैटर करता है। अगर वेट गेन ज़्यादा किया गया है तो बच्चे में मोटापे का खतरा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ये कहना कि overweight है या ओबेज है, तो ये हम इस बात से डिसाइड करते हैं कि Body Mass Index कितना है। देखिए, Body Mass Index की जो वैल्यूज़ हैं उसी के आधार पे हमने कैटेगराइज किया हुआ है, कौन underweight है, कौन normal है, कौन overweight है या कौन ओबेज है। तो Body Mass Index को देखते हैं, जानते हैं कि कैसे उसको कैलकुलेट किया जाता है और फिर उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग मदर को कितना वेट गेन करना है। आइए देखते तो दोस्तों, किसी भी व्यक्ति का Body Mass Index या बीएमआई निकालने के लिए हम एक फॉर्मूले का यूज करते हैं कि उसका वेट कितना है केजी में डिवाइडेड बाई हाइट मीटर के अंदर उसका स्क्वायर। तो सपोज कीजिए कि कोई लेडी है, उनका वेट है 60 केजी और हाइट है 160 सेंटीमीटर, मतलब 1.6 मीटर। तो यहाँ उनका बीएमआई हो गया 60 डिवाइडेड बाई 1.6 का स्क्वायर। तो उससे जो वैल्यू आएगी उसको हम यहाँ रखते हैं और फिर देखते हैं कि वो किस कैटेगरी में आती है किसी भी व्यक्ति का। तो देखिए, यदि वो वैल्यू 18.5 से 24.9 के बीच आ रही है तो इसका मतलब वो normal कैटेगरी है। 18.5 से नीचे है तो वो हो गया underweight category. 25 से लेकर के 29.9 के बीच में है तो ये है overweight category. और यदि 30 या 30 से ऊपर है तो इसे हम बोलते हैं obese category.
तो दोस्तों एक चीज़ तो इम्पॉर्टेंट ये हो गई कि मदर जो है प्री प्रेगनेंसी वो किस कैटेगरी में है, underweight है, normal है, overweight है या ओबेज है। और दूसरा उन्होंने ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उन्होंने कितना वेट गेन किया है। तो दोस्तों US institute of medicine की एक गाइडलाइन है जिसे कि पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड के अंदर फॉलो किया जाता है कि एक मदर को उसकी कैटेगरी के हिसाब से कितना वेट गेन करना है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। तो देखिए यदि normal है, normal category की है मदर जो है, बीएमआई normal category में आ रहा है, तो उनके लिए रिकमेंडेशन है कि वो 11.5 से लेकर के और 16 केजी तक वेट गेन करें। यदि underweight है तो उनके लिए है 12.5 से 18 केजी तक, overweight है तो 7 से 11.5 एंड यदि ओबेज है तो 5 टू 9 केजी वेट गेन करें। तो ये एक रिकमेंडेशन है US institute of medicine की तरफ से। और देखिए यदि एक लिमिट से ज़्यादा या इस गाइडलाइन से ऊपर यदि वेट गेन करते हैं तो बच्चे को तो खतरा है ही, लेटर ऑन उसे ओबेसिटी का या मोटापे का खतरा है ही, बट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी उस लेडी को, मदर को gestational diabetes का खतरा है। उसके अलावा उनको normal डिलीवरी में प्रॉब्लम होगी तो वहाँ पर सिजेरियन का खतरा बढ़ गया है। और तीसरा कि आफ्टर द डिलीवरी जो वेट रिडक्शन है उसमें भी उनको बहुत मुश्किल आएगी। तो दोस्तों हमेशा मेरी एक सलाह है जो कि प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनको कि अपना वेट है उसको time to time regularly check करके रखें कि एक लिमिट से ज़्यादा तो नहीं जा रहा है ये। और आपके जो भी गायनेकोलॉजिस्ट हैं, जो भी स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं, उनकी सलाह के अंदर रहें हमेशा। तो बच्चे के लिए आज मैंने आपको बताया कि प्रेगनेंसी से पहले मदर का वेट, उनकी category and the second during pregnancy उन्होंने कितना वेट गेन किया, ये दोनों ही चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। और दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे इस video के ज़रिए आपको कुछ अच्छा सीखने को मिला है, एक नई जानकारी मिली होगी। तो दोस्तों आपको video अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and please subscribe the channel. Thank you.